कल ही कहा था आपको कि रिलायंस पावर और रिलायंस इंफ्रा के स्टॉक के लोअर सर्किट खुलते दिखेंगे और आज के ट्रेडिंग सेशन में हमने दोनों स्टॉक में अपर सर्किट दिखा। हालांकि वो upper circuit sustain R power में नहीं हो पाया और रिलायंस इंफ्रा अपर सर्किट में ही क्लोज डाउन होते हुए दिखा है। तो आइए इस स्टॉक में दोनों, इस एपिसोड में दोनों स्टॉक को डिस्कस करने वाले हैं। बहुत सारे लोगों का क्वेरी मुझे पर्सनली रिसीव हुआ जिन्होंने आर इंफ्रा को 140-45 के प्राइस पे भी खरीद रखे। हमने कहा था कि 110 का जो प्राइस है यहाँ से स्मॉल क्वांटिटी स्ट्रांगली रिकमेंड करा था बाइंग के लिए और इस समय देख रहे हैं कि लगभग 12-13 रुपया पर शेयर आपको मिलते हुए दिख रहा है। हर स्टॉक में बाइंग का आपसे, बाइंग से पहले आपको अपना रिस्क रिवार्ड देखना चाहिए कि रिस्क कहां तक स्टॉप लॉस आ रहा है, टारगेट कहां जा रहा है, उसके बाद ही किसी भी स्टॉक को आप बाई करें। वहीं बात रही रिलायंस पावर की, तो रिलायंस पावर में अभी भी थोड़ा क्वांटिटी कम ले, एग्रेसिवली बाइंग करने की जरूरत नहीं है। हो सकता है ये स्टॉक 12.50 13 तक के भी प्राइस पे मिल जाए, तो थोड़ा इस स्टॉक में अभी भी सतर्क होने की जरूरत है और एवरेज भी करने से इस समय बचे। फ्रेश क्वांटिटी लेते हैं तो स्मॉल क्वांटिटी ले। वहीं रिलायंस इंफ्रा में अभी होल्डिंग बनाए रखे और दोनों स्टॉक का पोटेंशियल है कि अगले डेढ़ दो साल में ये स्टॉक आपको डबल का प्राइस होते हुए दिखेगा, जहां रिलायंस पावर 30-35 तक के टारगेट्स दिख सकते हैं। वही बात करें रिलायंस इंफ्रा का तो 250-280 तक के टारगेट्स इन दोनों स्टॉक में आपको विद इन 2 ईयर जरूर आते हुए दिखने वाले हैं।